तो हेलो दोस्तों कैसे हो आप लोग स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों आज की ये वीडियो आज सभी लोगों के लिए काफी ज़दे इंपोटेंट होने बाली है देखो जियो 4G के रिचार्च प्लान से जियो का 5G रिचार्च प्लान इतना सस्ता क्यों है जहां 5G में आप लोगों को 395 रुपे में अलिमिटेड 5G डेटा और इसकी वैलिटी 84 दूनों की बो सभी बातें में आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो को आप लोग अंतर तक देखना वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दोना चलिए शुरू करते हैं देखो सब से लोग जान लो कि अगर आपके पास एक 5G फोन है और आपके एरियास में जियो का 5G नेटबर्क आ गया है तो अगर आप लोग यहाँ पर 395 विर्पे ले रिचार्ज पिलान कराते हो तो 395 विर्पे में आप लोगों को यहाँ पर अल्लिमिटेड कॉलिंग मिलेगी बैसे ये प्लान 4G यूजर भी करा सकते हैं मगर उनको यहाँ पर अल्लिम्टेड डेटा नहीं मिलेगा सिर्फ 6GB का डेटा एक ही बार के लिए मिलेगा मगर हाँ अल्लिम्टेड कॉलिंग उनको 84 दिनों की मिलेगी जो भी 4G सिम कार्ड यूजर है अगर हम बात करें जो लोगों के पास 4G स्मार्ट फून है और जियो का 4G नेटबर्ग यूजर करते हैं तो उनके लिए 719 रुपे वले रिचार्ज प्लान आता है जिसमें यहाँ पर अल्लिम्टेड कॉलिंग मिलेगी 2GB का डेटा डेली मिलेगा सो एसमस में आपको डेली मिलेंगे इस प्लान के आपको वैलेटिटी मिलेगी 84 दों की बहीं 395 में आप लोगों को यहाँ पर 84 दों तक अल्लिम्टेड कॉलिंग और अल्लिम्टेड डेटा मिलेगा जितना भी डेटा यूज़ करो तो यह है सस्ता रिचार्ज 5G उजर्स के लिए तो देखो आप लोगों को पता ही होगा कि यहाँ पर जियो 5G बैलकॉम उफर के तहत 5G ट्राइल दे रहा है जिन लोगों के पास यहाँ पर 5G स्मार्ट फून है और जिनके एरियाज में 5G नेटबर्क लाँच हो गया है अब इसे यहाँ पर क्या 4G उजर्स को नुक्सान होगा तो जी यहाँ बिलकुल होगा तो देखो अभी यहाँ पर जिन एरियाज में 5G नेटबर्क लाँच हो गया है और जिनके पास 5G फून है बो तो यहाँ पर 395 रुपे में 5G उजर्स के लिए अलिम्टे डेटा प्रोवाइट किया जा रहा है 84 दों की वैलिटी के साथ अब यह जो इतना सस्ता रिचार्ज प्लान पड़ रहा है 5G उजर्स को जियो एक तरह से घाटा ही खा रहा है यह एक साथ से मालों की लिट लगा रहा है एडिक्सन लगने के बाद में यह जो 5G बेलकम आफर है आगे चलके बंद तो जरूर किया जाएगा और यहाँ पर अभी आपको 395 रुपे में अलिम्टेर 5G डेटा मिल रहा है जब 5G रिचार्स प्लान लाँच होंगे तो वो काफी महंगे होंगे और हो सकता है कि यहाँ पर 4G और 5G उजर्स के लिए एक जैसे ही प्लान हो तो जिन लोग एक पास टेम 4G फून है और उनके एरियाद में 5G नेटबर्ग भी आ गया है तो उनको भी आगे चलके जब यह 5G रिचार्स प्लान सबी लोगों की लागू कर दिये जाएंगे तो उनको भी ज़्यादा पैसे देने पड़ जाएंगे तो जियो हम लोगों से ही बसूलेगा अब यह सस्ते प्लान में यहाँ पर 5G आफर कर रहे हैं मगर आगे चलके 4G और 5G यूजर्स के लिए एक जैसे ही महेंगे रिचार्ट प्लान हो जाएंगे देखो जियो की तो यह हमेशा से चाल रहती है कि वो पहले फिरी करता है उसके बाद में उसको बसूल लेता है तो अगर आपके एरियाज में 5G नेटबर्ग आ गया है तो आप भी एक 5G फोन लेकर आप लोग अल्लिम्टेड डेटा का लाब उठा लो बरना आगे चलके अगर यूज भी नहीं किया है फिर भी आप लोगों को उसका ज्यादा पैसा देना पड़ सकता है और बाकी कंपनियों में ऐसा नहीं है जो भी यहाँ पर एटल ने अभी अपना 5G लाँच कर दिया है उसमें आप लोगों को यह बेदवाव नहीं देखने को मिलेगा हाँ एटल में कुछ ऐसा है जिन प्लांस में डेली डेटा मिलेगा उसमें ही अल्लिम्टेड 5G डेटा मिलेगा सर्थ यही है 249 से उपर का रिचार्ज प्लान होना चाहिए मगर जियो में ऐसा नहीं है जिसमें आप डेली डेटा नहीं है उसमें भी 5G अल्लिम्टे डेटा मिल रहा है तो बैसे अगर आप लोगों को 395 रुपेलर रिचार्च प्लान कराके 84 दिनों तक अल्लिम्टेट यहां पर डेटा यूज करना है तो आप लोग यह वाली वीडियो देख लेना इस वीडियो में आप लोगों को बताया है कैसे आपको रिचार्च प्लान करना है तो पूरी जानकार ही आप लोगों को इस वीडियो में मिल जाएगी तो चलिए आसा करता हूँ आज का यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया